Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे ब्रेड से बहुत ही क्रंची, बहुत ही टेस्टी डोसा। इसको बनाना इतना आसान है कि कोई भी बना लेगा फटाफट से। तो देखिए, वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि ब्रेड से डोसा कैसे बनाएं। वो भी हम मसाला डोसा तैयार करेंगे। तो देखिए, ब्रेड के कॉर्नर का जो हिस्सा होता है उसको मैंने हटा दिया है और सात से आठ ब्रेड मैंने ली हैं और इनको इस तरीके से तोड़ लेंगे टुकड़ों में और एक बाउल में ऐड करेंगे। अब हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं सूजी और चावल का आटा ऐड करेंगे और दही। तो दही, सूजी और चावल का आटा बराबर मात्रा में लेना है। ये मैंने चावल का आटा डाल दिया। मीडियम खट्टा दही लेंगे, बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है। और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और ये मैंने चीनी एक चम्मच के करीब ऐड की है और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। तो आधा ग्लास के करीब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी, जिससे जो दही है, चावल का आटा है, सूजी है और ब्रेड है, ये सारी चीज़ें अच्छी तरीके से आपस में मेल्ट हो जाएंगी। यानी कि दही, ब्रेड, ब्रेड जो है, ब्रेड है और सूजी है, ये बहुत जल्दी पानी और दही को सोख लेगा और इससे बहुत ही अच्छा डोसा बनकर तैयार होगा। तो देखिए, इसे हम साइड में रख देंगे पाँच से छः मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए। तब तक हम सब्जी तैयार कर लेंगे जो डोसा के अंदर डालेंगे, क्योंकि मसाला डोसा तैयार करना है तो इसलिए सब्जी भी रेडी करना होगा। सबसे पहले मैंने एक दो चम्मच के करीब यानी टू टेबल स्पून के करीब मैंने रिफाइंड तेल लिया है, बटर भी ले सकते हैं। इसमें मैंने ऐड किया है हाफ टी स्पून के करीब जीरा और बारीक वाली जो राई होती है उसे डाला है, और लहसुन अदरक का पेस्ट और बारीक कटा हुआ हरा मिर्च। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे, स्वाद के अनुसार नमक। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ बीन्स और गाजर। गाजर को मैंने कद्दूकस कर लिया था, बहुत जल्दी हो जाता है, तो इसलिए आप अपनी पसंद की भी सब्जियों को इसमें ऐड कर सकते हो। अब हम इसमें ऐड करेंगे सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल का तेल या तिल लीवर के लिए बहुत ही अच्छा होता है, इसलिए सफ़ेद तिल हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं। और थोड़ा सा चाट मसाला ऐड करेंगे और ज़रा सी बिल्कुल बहुत कम हींग ऐड की है मैंने, जो कि ओरिजिनल हींग है, बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आता है। और हाफ टी स्पून से भी कम मैंने ऐड किया है हल्दी पाउडर और सांभर मसाला वन टेबल स्पून के करीब ऐड किया है। आलू को कुछ इस तरीके से फोड़ कर लेना है, यानी उबले हुए आलूओं को हम इस तरीके से फोड़ कर लेंगे और अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे।
अब हम इसमें बिल्कुल ज़रा सा पानी ऐड करेंगे जिससे आलूओं में सारे मसाले अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाएँ। अब हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला और थोड़ा सा नींबू नींबू का रस। चाहे तो सफ़ेद सिरका भी डाल सकते हैं, वाइट विनेगर भी डाल सकते हैं या तो आमचूर्ण पाउडर भी ले सकते हैं। मैंने तीन से चार मिनट के करीब इसको पकाया है और गैस के हाई फ्लेम पर ये फटाफट से डोसा का जो मसाला है ये फटाफट से तैयार हो जाता है क्योंकि उबले हुए आलूओं से बनता है तो ये इसमें टाइम भी नहीं लगता है। तो I think पाँच से छः मिनट लगा है डोसा का ये मसाला तैयार करने में। इसे हम साइड में रख देंगे और अब हम तैयार करेंगे रायता। इसमें थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे तो एक कटोरी के करीब मैंने दही लिया है, मीडियम खट्टा। चाट मसाला मैंने ऐड कर दिया हाफ़ टी स्पून के करीब और चिली फ्लेक्स थोड़े से ऐड किए हैं और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। अब इसमें तड़का लगाना है तो जीरा से तड़का लगाएँगे, यानी देसी घी और जीरा से तड़का लगाना है। बहुत ही जल्दी हो जाता है। देखिए थोड़ा सा जीरा मैंने ऐड किया और फटाफट से इस दही में तड़का लगा देंगे। तो ये लीजिए, हो गया, तैयार हो गया रायता, जो कि हम मसाला डोसा के साथ सर्व करेंगे। इसे हम साइड में रख देंगे। तो दोनों चीज़ रेडी हैं और फटाफट से इसे साइड में रख देंगे। अब बना लेंगे डोसा। तो ये जो मटेरियल है ये अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। छः से सात मिनट मैंने रेस्ट करने के लिए रखा था। इसे डाल देंगे मिक्सी जार में और थोड़ा सा पानी डालेंगे, पहले बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है। और इसे हम मिक्सी में पीस लेंगे, जिससे इसका बढ़िया सा स्मूथ घोल तैयार हो गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं फ्रेंड्स। कुछ इस तरीके से इसको पीसना है, बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि जो डोसा बनता है वो गाढ़ा ही इसका घोल होना चाहिए, कुछ इस तरीके से। अगर आपको लगता है कि बहुत ही गाढ़ा है तो आप उसमें पानी थोड़ा सा ऐड कर सकते हो। अब इस घोल को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून के करीब बेकिंग सोडा। तो बनाने के टाइम ही बेकिंग सोडा ऐड करना होता है, उसके पहले नहीं ऐड करना होता फ्रेंड्स। घोल रेडी कर लीजिए और जैसे ही डोसा आप बनाने चलें उस टाइम पे ही आप बेकिंग सोडा ऐड करके इस तरीके से मिक्स कर लें और फिर उसके बाद में डोसा बनाएँ। इससे बहुत ही क्रंची डोसा बनता है। तो ये मैंने डोसा बनाने वाला तावा लिया है, इस पर मैंने थोड़ा सा पानी छिड़क दिया है और टिश्यू पेपर से मैंने उसको साफ़ कर दिया है। एक चिमचा के करीब मैंने लिया है घोल और इस इस तरीके से तावे पे फैला देंगे, राउंड एंड राउंड करके इस तरीके से क्लॉकवाइज, और इसको गैस के मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। अगर डोसा थोड़ा सा मोटा बना है तो इसको आप गैस के स्लो फ्लेम पर पकाएं।
तो ये जो मैंने डोसा के लिए सब्ज़ी तैयार की है, जब डोसा अच्छी तरीके से पक जाएगा, देखिए गोल्डन कलर का हो गया है, यानी कि डोसा अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें सब्ज़ी को फैलाएँगे इस तरीके से। तो ब्रेड का मसाला डोसा जब भी बनाएँ या प्लेन डोसा बनाएँ तो उसके साथ आप सांभर भी बना सकते हो। अगर घर पे सब्जियाँ हैं, कुछ भी सब्जी हैं, तो उनसे आप सांभर भी instant बना सकते हो। सांभर मसाला अगर है तो उससे सांभर भी बहुत जल्दी बनकर तैयार होता है। तो इस तरीके से देखिए मैंने ब्रेड का मसाला डोसा तैयार कर दिया कुछ ही टाइम में। इसी तरीके से हम दूसरा डोसा बनाएंगे। तो एक बार पानी छिड़किए, दो तीन डोसा बनाने के बाद में पानी को छिड़कना होता है, बार बार पानी मत छिड़किए, इससे अच्छा डोसा बनता है। अब ये मैंने जो रायता बनाया था दही का, उसे हम सर्व कर लेंगे मसाला डोसा के साथ। और फटाफट से दूसरा भी मसाला डोसा मैंने तैयार कर लिया है। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये ब्रेड का मसाला डोसा और साथ में रायता खाने के लिए तैयार है। डियर फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं।